हेलो फ्रेंड्स आप सभी का हमारे यूटूब चैनल न्यूज अफडेट पहले पे स्वागत है दोस्तो आईपेल 2021 का ओपनिंग मेचा मुकाबला या फेस्ट मेचा मुकाबला रोईत सर्मा की कपताने वाली टीम एमाई वे दोस्तो विराट कोली के कपताने वाली टीम RCB के मद्दे 9 अप्रेल को भारते समय अनुसार साम 7 बज के 30 मिनट पे मेच दंबरम इस्टेडियम चन्ने में खेला जाएगा दोस्तो ग्राउंड अप इस रिपोर्ट का वीडियो पहले अप्लोड कर दिया है अभी तक नहीं देखा तो अभी देखे वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तो आप इस वीडियो से जान पाओगे कि किस टीम की हो सकती है जीत तोस किस कप्तान की चमका सकता है किसमत दोनु टीम के क्या रहने वाले यह पलिंग 11 साथ में दोस्तो कैसा रहेगा मोसम का हाल फेंटेशी टीम में आप किस प्लेयर्स को ले सकते हो सब कुछ आपको इसी वीडियो में कम्पलिट मिलने वाला है वीडियो को एंड तक देखें दोस्तो मेरा नाम है जगदिस और आप देख रहे हो न्यूज अपडेट पर यूटूब चैनल आपको बता रहे हैं आपको बता रहे हैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन वे एक वोट्सप नमर मिलेगा वाजा कि वोट्सप करें इनका काम कापी बेट रहे हैं पॉइंट नमर वन पे आते हैं दोस्तो आपको बता रहे हैं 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 RCB टीम अभी तक IPL इतियास में टोटल 29 में एचा मुकाबले खेल चुकिये, MI टीम ने दोस्तो 19 में एचा मुकाबलू को अपने नाम किया है, RCB टीम ने दोस्तो 10 में एचा मुकाबलू में जीदर रज़ किये, पॉइंट नमर 4 की बात की जा तो दोस्तो दोनु टीम का एक दूसरे के परति हाई वे लोई स्कोर देख लेते हैं, RCB टीम का हाई स्कोर MI टीम के सामने दोस्तो 235 रन है, वही लोई स्कोर 108 रन है, वहीं MI टीम का हाई स्कोर RCB टीम के सामने 213 रन है, फिलो इसकोर दोस्तों 115 रन है पॉइंट नमर पांच की बात की जा तो आपको बता दे कि MH दंबरम स्टेडियम चन्ड़ी में दोनु टीमें अभी तक IPL में टोटल 2 में एचा मुकाबले फैले भी खेल चुकिये दोनु टीम ने एक दूसरे को एक एक में एचा मुकाबलों में हराया था पॉइंट नमर 6 पे आते हैं तो दोस्तों आपको बता दे कि अप्रेल मंद के अंदर फैले भी दोनु टीम में आपस में टोटल 12 में एचा मुकाबले खेल चुकिये MI टीम ने नो में एचा मुकाबलों को अपने नाम किया था ये RCB टीम ने दोस्तों MI टीम को तीन में एचा मुकाबलों में हराया था पॉइंट नमर 7 में दोस्तों दोनु टीम के टोप बले बाजु को देखते हैं MI team की बात किजाए तो MI team की और से करॉन पोलाट का नाम आता जो अभी तक टोटल IPL में RCB team के सामने 539 रन बनाचुके। पोपोईन्ट नमर एट पे आते हैं, दोस्तों, RIGHT पे आते हैं दोस्तों, ग्राउंड अपिस रिपोट्ट देख लेते हैं, आपको बतारहें कि दोस्तों, अभी तक नहीं देखा तो अभी देखे, वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शनों मिल जाएगा, वहीं बात की जाए दोस्तों ग्राउंड की तो यहाँ पी अभी तक टोटल T20 डोमेस्टिक में एचा मुकाबले 82 खेले जा चुके, फेस्ट बले बाजी करने व परम की पिस बेटिंग के लिए काफी बेटर रहने वाली है, लेकिन दोस्तों डूफ हेक्टर को देखते हुए यहाँ पे टोस्तिन टीम आपको फेले पोलिंग करती ही दिखाई दे सकती है, वहीं दोस्तों फेस्ट इनिंग्स में बले बाजी करने वाली टीम 17780 तक का स्क परम की पिस बेटर रहने वाली है, वहीं दोस्तों एमाई टीम की ओर से विकेट की पर की जिम्मेदारी रहने वाली है, इसान किसन यह कमिंटेन डिकोग पे, ओल्राउंडर की बात की जैत, ओल्राउंडर में आपको हार्दिक पंड्या करन पोलाड खेल तो ही दिखाई दे दोस्तों एमाई टीम की ओर से बोलिंग का जिम्मा रहने वाला जस्परित वुम्रा ट्रेंट बोल्ट वा राहुज चाहर पे, आर्सीबी टीम की ओर से बले बाजी में आपको विराट कोली देवदत पार्टिकल, रजज़त पार्टिदार या सचिन बेबी है, वहीं दोस् दोस्तों आप अपनी फेंटेशी टीम के अदर विकेट केपर के अंदर इससान किसीन को ले सकते हो, रह बल्या बाजी में रोईसरमा, क्रीस लीन, विराट कोली वे देवदत पांडिकल को ले सकते हो, मोई दोस्तों ऐल्ड राउंडर के अंदर आप हार्धिक पांडया, मे बोलर के अंदर दोस्तों, आप उम्मराझ, जैमिशन, बर्टरेंट बोल्ट को ले सकते हो, कैप्टीन की बाट की जा तो दोस्तों, आप अपनी फेनटेश टीम के अदर कैप्टीन रोज सरमा को बना सकते हो, मही वश्ड कैप्टीन दोस्तों में एक वोट्सप नमर मिलेगा वाज जाके वोट्सप गरें इनका काम काफी बेटर रहे एक बार जाके ट्राइ करें दोस्तो आपको बता दें कि हमारे प्रेडेक्शन वन इसकर्च के नुसार आईपेल 2021 के 2020 में एचा मुकाबले में MI टीम की जीत होने वालिये कोई भी चैंज ओकात आपको टेलीक्राम पे अपड़ेट कर दिया जायेगा टेलीक्राम चैनल को भी जोइन किरें दोस्तो टेलीक्राम चैनल का नाम आप साइड में स्क्रेन पे देख पारे हो टेलिग्राम पे जाके सरेच करके जोइन ग्रो धन्यवाद दोस्तों वीडियो एंट तिक देखने के लिए